Hello everyone, welcome back to my new blog. स्वागत है आपका yugankmom vlogs में। और यहाँ पर देखिए, जैसे ही मैं ब्लॉग की शुरुआत करने लगी ना, ये पीछे से बड़ी अजीब सी आवाज़ें निकालने लग गया और मेरे को भी इसको सुन के ना हंसी आ रही थी कि कैसे उछल उछल के हंस रहा था। और फिर मैंने इस आवाज़ को हटा दी क्योंकि बड़ी अजीब सी आवाज़ें निकाल रहा था पीछे से, तो इसीलिए मेरे को भी हंसी आ रही थी। और मैं चलिए मैं आपको साथ ही बाहर का मौसम का नज़ारा दिखाती हूँ। शाम का टाइम है और ये देखिए कुछ इस तरह से मौसम बना हुआ है। काफ़ी टाइम से मौसम बस ऐसे ही बादल हो जाता है, लेकिन बारिश नहीं पड़ रही है। काफ़ी दिनों से बारिश के कारण सूखा सूखा सा है चारों तरफ। ये देखिए कुछ इस तरह से अभी हमारे खेत भी बेचारे सूखे खड़े हुए हैं कई बहुत टाइम से, वरना आजकल तो हरियाली हो जाती यदि अगर गेहूँ बीज दिए होते तो। काफ़ी टाइम से बारिश नहीं पड़ी है, तो हमारे यहाँ पर बारिश के सिवा और कुछ भी नहीं है जिससे गेहूँ बोया जाए, तो हम तो बारिश पर ही निर्भर रहते हैं। तो देख रहे हैं मौसम को, देखिए कुछ ऐसे बनता है, रोज़ बादल बादल बनता है फिर ख़त्म हो जाते हैं और बारिश नहीं पड़ती। और ये शाम का टाइम है। यहाँ यहाँ पर युग बना रहा है कॉफ़ी मेरे लिए और अपने लिए। इसके पापा तो पसंद नहीं करते हैं कॉफ़ी को, तो इसलिए हम दोनों के लिए ही बना रहा था। इतनी ज़्यादा ख़ास तो मुझे भी पसंद नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ थोड़ी मैंने भी पी ली थी काफ़ी दिनों के बाद। मेरे को ज़्यादा पसंद नहीं है वैसे कॉफ़ी, मैं चाय पसंद करती हूँ। मेरे को चाय ही अच्छी लगती है सर्दियों के मौसम में। तरफ यू की चल रही थी यहाँ पर तैयारियाँ कॉफ़ी की, तो मैंने सोचा दूसरी तरफ मैं क्यों ना अपनी डिश की तैयारी कर लेती हूँ। तो मैंने जल्दी से एक गरी को क्रश की, गरी क्रश कर ली, उसमें मीठी सौंफ, अजवाइन वगैरह थोड़ा सा थोड़ा सा डाला था मैंने, अजवाइन ज़्यादा नहीं, नमक और चीनी डाल दी थी और साथ में डाल दिया था मैंने इसमें गुड़ बारीक करके। पर इसमें मैंने एक गलती कर दी थी, आप ना मेल्ट करके ही डालना गुड़ को, ऐसे नहीं डालना। थोड़ा मैंने जल्दी जल्दी के कारण ही कर दिया था। और उसके बाद यू की कॉफ़ी भी हो गई थी तैयार। तो कॉफ़ी पीने के बाद मैं लग गई थी यहाँ पर दोबारा अपने डिश को तैयार करने में। यहाँ पर मैंने गेहूँ का आटा लिया था और उसमें डाल दिया था दूध, दूध और पानी डाला था, साथ में थोड़ा सा इसमें भी मैंने हल्का सा नमक ऐड कर लिया था। और उसके बाद ये जो मैंने यहाँ पर मिक्सचर तैयार करके रखा हुआ है और साथ में डाल दिया था ईस्ट थोड़ा सा। ये वाली क्वांटिटी आप जो जितना आप गेहूं का आटा ले रहे हैं उसके हिसाब से बढ़ा और घटा भी सकते हैं। तो मैंने भी कुछ इसी तरह थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ, तो मैंने थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा ही लिया है सब कुछ। और उसके बाद इसको रख दिया था मैंने थोड़ी देर के लिए फूलने के लिए, क्योंकि इसमें ईस्ट डाला है तो थोड़ी देर फूलने के बाद ये अच्छे बनते हैं। और उसके बाद उसके बाद मैंने चढ़ा दिया था गैस पर कढ़ाई तेल को गर्म करने के लिए।
कुछ इस तरह से। और मैं इसको हाथ में तेल लगा के ही, तो हाथ में ये चिपके ना इसलिए थोड़ा सा तेल लगाती थी हाथ में, और इसको गोल शेप दे दी थी। आप चाहो तो आटे को तोड़ के ऐसे भी डाल सकते हैं कढ़ाई में, तो उसी को चुंडुआ बाबरू बोलते हैं, लेकिन मैं इनको हल्का सा गोल शेप दे रही थी, जिसे देखिए कुछ इस तरह से बने हुए थे और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। ये मेरे को तो बहुत ज़्यादा पसंद है, आप एक बार बनाकर देखना ज़रूर। और हाँ, यदि मेरे आपको मेरी ये डिश अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। और कुछ इस तरह से बनकर तैयार होंगे ये देखिए। इसको पकाना बिल्कुल मीडियम आंच में है, क्योंकि अगर इसको ज़्यादा तेज़ आंच में जलाएंगे तो ये बाहर से तो पक जाएंगे लेकिन अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे, तो इसलिए इनको मीडियम आंच में ही पकाना पड़ता है। तो इसके बाद ये देखिए कुछ इस तरह से रेडी हुए थे। उसके बाद खा पी के बहुत ज़्यादा टेस्टी बने हुए थे। और उसके बाद ये है सेकंड डे का टाइम, मैं उस दिन ब्लॉग ख़त्म नहीं कर पाई और ना ही आगे शूट कर पाई कुछ भी। तो अभी ये हैं सेकंड डे का है और शाम का टाइम है। मैं और युग जा रहे हैं लकड़ी लाने के लिए, क्योंकि बारिश का माहौल बना हुआ है। वैसे बारिश पड़ी तो नहीं थी, लेकिन हमें ना लकड़ियाँ लाकर इकट्ठा करनी पड़ पड़ती है। लकड़ियाँ दूर से तो नहीं लाते, ना ही जंगल से लाते हैं, बल्कि हमारे खेतों में ही पड़ी होती है, कट के रख दी होती है हमने। तो बस उन्हीं को लाने के लिए जा रहे थे हम घर को, क्योंकि यदि बारिश पड़े तो कभी अगर ज़्यादा बारिश पड़ जाए तो हमारे यहाँ भी बर्फ़ पड़ जाती है, तो इसीलिए इकट्ठा करके रखनी पड़ती है पहले ही लकड़ी। इतनी ज़्यादा बर्फ़ तो नहीं पड़ती, लेकिन थोड़ी बहुत पड़ जाती है। तो आपको पता है सर्दियों का मौसम है, वैसे भी आजकल लकड़ियों की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है सेकने के लिए, क्योंकि आजकल आग के बिना रहना तो मुमकिन नहीं होता है। तो इसलिए ये देखिए मैं और युग आ गए थे यहाँ पर लकड़ी लाने के लिए। हम दोनों ने यहाँ पर लकड़ी लकड़ी ले जाते वक्त ना यहाँ पर हमें थोड़ा अंधेरा भी हो गया था, क्योंकि थोड़े लेट हो गए थे हम घर से आते आते। चाय वगैरह पी थी, खाना खुना खाया था, क्योंकि युग स्कूल से आया हुआ था तो थोड़े लेट भी हो गए थे। देखिए कुछ मौसम में ये देखिए बादल हुआ था और फिर थोड़ा सा अंधेरा भी होने वाला था। तो यहाँ पर मैं लकड़ियाँ तोड़ तोड़ के रख रही हूँ, क्योंकि ये थोड़ी लंबी भी थी और थोड़ी तिरछी भी थी, जो अच्छे से रस्सी के अंदर नहीं आ सकती थी, तो इसलिए इनको तोड़ तोड़ के रख रही थी। इस तरह लकड़ी में बांध कर जो हम लकड़ियाँ रखते हैं और रस्सी में बांध कर ले जाते हैं तो उसको हम मुट्ठू बोलते हैं। यहाँ पर लकड़ियों के बांधे हुए गट्ठे को हम मुट्ठू बोलते हैं कि लकड़ी का मुट्ठू है, इसको घर ले जाना है। और उसके बाद ये देखिए युग का मुट्ठू बांध के मैंने रख लिया था। उसके बाद मैं अपने लिए बांध रही थी। बाद अंधेरा होने जा रहा था तो मैंने और युगू ने भी अपने अपने मुट्ठू उठाए और घर की ओर निकल पड़े। और यदि आपको मेरे ब्लॉग पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। जब तक मैं ये ब्लॉग अपलोड कर रही हूँ ना, तब तक हमारे यहाँ बारिश भी हो गई थी। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।